फैकल्टी की बात करें तो इनके कोर्सेज IIT Guwahati के collaboration के साथ आते हैं। करें तो इनकी total fees 95,000 plus 70,000। Placement readiness program कहते हैं, मतलब कोर्स करने के बाद आपको ये प्रोग्राम करना होगा।
हे दोस्तों, welcome back to the channel. क्या आप भी best training institute in Bangalore, Delhi या Noida सर्च कर रहे हो विद गारंटीड Placement? तो आज हम एक ऐसे ही institute विजिट करने वाले हैं और वहां पर हम सारी डिटेल चेक करेंगे और आपसे बात करेंगे क्या ये बेस्ट institute है bangalore का या Noida का या Delhi का, इसके placement रेशियो कैसे हैं bangalore में और Noida में और Delhi में, और पूरे फैकल्टीज के बारे में बात करेंगे, इनके कोर्सेज के बारे में बात करेंगे, इनके यहाँ कौन-कौन से कोर्सेज होते हैं, किस कोर्स के लिए ये स्पेशलाइज्ड है और सबसे ज़्यादा Placement इन्होंने किस कोर्स पे दिए हैं और किस लोकेशन पे इनके ज़्यादा Placement है, पूरी डिटेल में बात करेंगे। वीडियो में बने रहो, पूरा वीडियो देखो और नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे ऐसे ही वीडियो तुम्हें मिलते रहे। मेरे चैनल पर ऐसे ही वीडियो आते रहते हैं और भी बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं। व्हाट्सएप और टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, चाहो तो व्हाट्सएप ज्वाइन कर लो, चाहो तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पर भी मैं रेगुलर डेली अपडेट्स institute के बारे में आपको देता रहता हूं। वहां पर आप मुझसे पूछ भी सकते हैं किसी भी चीज के बारे में।
bangalore में लोकेशन है BDA complex sector 6 opposite A to B Bangalore. Gurgaon में लोकेशन है second floor Siddharth house building number 6 sector 44 Gurgaon. Noida में लोकेशन है sector 15 metro near gate number 3।
और हम आए हैं Noida sector 2 15 metro gate number 3 के जस्ट बगल में आपको ये institute मिल जाएगा।
तो यार institute मैंने विजिट कर लिया, काउंसलर से मैंने काफ़ी देर तक बात करी, काफ़ी सारी डिटेल्स मैंने उनसे पूछी, काफ़ी डिटेल्स ली। अब उसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा, तो वीडियो में बने रहो। अंदर रिकॉर्ड नहीं कर पाया, रिकॉर्ड हो भी नहीं पाया। मैंने काउंसलर से पूछा भी क्लासेस को रिकॉर्ड करने के लिए, तो उन्होंने बोला कि पहले मैनेजमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी। मैनेजमेंट था नहीं, इसलिए अंदर की रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई। तो देखो ये 10 साल पुराना institute है, ये एज ए स्टार्टअप शुरू हुआ था और काफी अच्छी ग्रोथ भी इसने की, Placement भी इसने दिए। गुड़गांव, bangalore और Noida लोकेशन पे इनकी ब्रांचेज है। कोर्सेज की बात करें तो ये डेटा रिलेटेड कोर्सेज ज्यादा करवाते हैं। इनके यहाँ डेटा रिलेटेड कोर्सेज हैं जैसे data analytics, data science, Python, full stack, इस तरह के कोर्सेज इनके यहाँ होते हैं। फैकल्टी की बात करें तो इनके कोर्सेज IIT Guwahati के collaboration के साथ आते हैं, मतलब IIT Guwahati से इनका collaboration. इन कोर्सेज की बात करें तो इनके यहाँ ऑफलाइन ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं।
इनकी duration six month to eight months है। आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, आप हाइब्रिड में भी कर सकते हैं और आप ऑफलाइन भी ट्रेनिंग इनके यहाँ ले सकते हैं। फीस की बात करते हैं तो इनकी जो ऑफलाइन की फीस है, मतलब आप ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जाकर अगर आप ट्रेनिंग लेंगे तो उसकी फीस इनकी है eighty thousand. Data science course की fees eighty thousand plus GST है, सेवनटीन परसेंट GST लगती है तो ये हो जाती है नाइन्टी फाइव थाउजेंड। ऑनलाइन की बात करें तो सेवेंटी थाउजेंड इनकी फीस है प्लस GST, GST लगा के इनका कोर्स हो जाता है समथिंग एट्टी फाइव थाउजेंड का। अब एक चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो काउंसलर ने मुझे बताई नहीं, जबकि मैंने उनसे तीन बार Placement के लिए पूछा कि आप Placement कैसे देते हो, आपके टाई अप हैं क्या हैं। वैसे तो इनकी वेबसाइट पे बहुत सारी कंपनीज हैं जो दिखाती हैं कि इनके बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज के साथ टाई अप्स हैं, लेकिन जब मैंने इनकी वेबसाइट पर थोड़ी सी रिसर्च करी तो मुझे एक चीज पता चली, आप अगर data science फुल स्टैक या कोई भी कोर्स करते हो, मान लो आप ऑफलाइन वाला करते हो जिसकी फीस एट्टी फाइव थाउजेंड है प्लस GST नाइन्टी फाइव थाउजेंड का हो जाता है। अब नाइन्टी फाइव थाउजेंड वाले कोर्स में गारंटी नहीं है Placement की। इस कोर्स को करने के बाद जॉब आपको ही सर्च करनी पड़ेगी। कोई अगर जॉब आती है तो ये आपको सजेस्ट कर देंगे कि आप वहां पर इंटरव्यू दे सकते हो। मेन बात क्या है, इनका इस कोर्स को करने के बाद इनका एक प्रोग्राम होता है जिसे ये Placement Readiness Program कहते हैं। मतलब कोर्स करने के बाद आपको ये प्रोग्राम करना होगा तभी आपका Placement हो पाएगा। अब इस Placement Readiness Program के बारे में डिटेल में समझते हैं। देखो, कोर्स आपने कंप्लीट कर लिया, आप, आपको ये Placement Readiness Program करना पड़ेगा जो कि एक से दो या तीन मंथ का होता है। इसमें भी आपको फी पे करनी पड़ेगी, लेकिन ये फी आपके Placement के बाद होगी। मतलब सीटीसी जो आपको मिलेगी उसका टेन परसेंट आपको पे करना पड़ेगा इनको। मतलब आप कोर्स की फीस 95 तो दोगे ही दोगे अलग से, लेकिन जब ये आप Placement Readiness Program करोगे और आपकी जॉब लग जाती है तो आपको जो भी सीटीसी ऑफर की जाएगी उसका टेन परसेंट आपको एनालिटिक्स लैब को देना पड़ेगा। मान लेते हैं आपको सेवन लैक्स पर एनम की सीटीसी मिली, अब आपको टेन परसेंट जो कि होती है सेवेंटी थाउजेंड रुपीज, अब आपको सेवेंटी थाउजेंड रुपीज इनको जॉब लगने के बाद पे करना ही पड़ेगा। तो मतलब अगर टोटल फीस की बात करें तो इनकी total fees ninety five thousand plus seventy thousand equal to one lakh sixty five thousand rupees हो जाती है। मतलब अगर आप data science प्रोग्राम करते हैं, data science का कोर्स इनके यहाँ करते हैं, तो जो टोटल फीस आती है, टोटल कॉस्ट आती है GST वीएसटी सब मिला के, वो आती है वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड। तो Placement की बात करें तो मैंने इनकी वेबसाइट पे, इनके यूट्यूब चैनल पे काफ़ी सारे इनके Placement चेक किए। बैंगलोर लोकेशन पे इनके Placement थोड़े अच्छे थे, लेकिन नोएडा और गुड़गांव लोकेशन पर मुझे बहुत ज़्यादा Placement इनके नहीं दिखे। इन्होंने पुराने Placement भी गुड़गांव या नोएडा लोकेशन के करंट वाले यूट्यूब में डाल रखे हैं, मतलब दो महीने या पाँच महीने पहले अपलोड किए हैं, जबकि वो एक साल पहले के Placement है। तो ये थोड़ी सी चीज़ें मुझे थोड़ी सी इसमें मुझे डाउट हुआ। इनके कुछ Placement, इनके मोस्टली देखो Placement इनके जो बहुत वर्किंग हैं उनके Placement हुए हैं, और जब आप चेक करना चाहते हो तो इनकी वेबसाइट पर जाकर जो Placement और टेस्टिमोनियल दिया हुआ है यहाँ पर आप जरूर चेक करो। मैंने ये भी चीज़ देखी कि इनके जो टेस्टिमोनियल वाले बंदे हैं, जो Placement वाले बंदे हैं, जब मैंने उनकी लिंक्डइन आईडी खोली, कुछ की लिंक्डइन आईडी नहीं मिली, वहाँ पर लिंक्डइन पर चेक की मैंने तो वहाँ पर उनको उनकी लिंक्डइन आईडी मुझे नहीं दिखी।
कुछ वहां पे नाम भी मुझे सर्च करने पे नहीं मिले। तो टोटली 100% Placement ये किसी लोकेशन पर भी नहीं दे रहा है, भले वो बैंगलोर हो, नोएडा हो या गुड़गांव हो। और दिल्ली नोएडा लोकेशन पे इनके रिसेंट के Placement भी काफ़ी कम हैं, ज़्यादातर इनके जो Placement है वो वर्किंग प्रोफेशनल्स के ही हैं। तो अगर एक फ्रेशर बंदा आता है, वो 95,000, 1,65,000 फीस लगाता है, तो आप उसे कैसे Placement दोगे? आपके कितने Placement हैं एज ए फ्रेशर बंदों के? आप अगर इस इंस्टीट्यूट जाते हो, इंक्वायरी करते हो, तो ये चीज़ आपको सबसे ज़्यादा सबसे पहले पूछनी है कि आपके रिसेंट के कितने Placement हुए हैं, प्लीज़ मुझे वो लिंक्डइन पर चेक करवा दो। क्योंकि यार देखो, तुम फ्री में तो कोर्स कर नहीं रहे हो, ये तुम्हारे ऊपर कोई एहसान तो इंस्टीट्यूट करता नहीं है, इतनी मोटी फीस लेता है, तो तुम्हारा ये हक बनता है कि तुम ये चीज़ें पूछो कि कितने रिसेंट Placement आपने दिए हैं। आप 1,65,000 चार्ज कर रहे हो, इतना बड़ा अमाउंट है, तो एटलीस्ट आपके एक साल में 8-10 Placement तो होंगे ही होंगे अगर आप इतनी फीस चार्ज कर रहे हो तो। बाकी जेन्युइन की बात करें तो इंस्टीट्यूट जेन्युइन है, अच्छा इंस्टीट्यूट है, एक ब्रांड है, काफ़ी टाइम से चला आ रहा है, ये फ्रॉड इंस्टीट्यूट बिल्कुल भी नहीं है, ये एक जेन्युइन इंस्टीट्यूट है, ये भी मेरा ओपिनियन है। आप यहाँ से कोर्स कर सकते हो, लेकिन जब तक आप रिसेंट Placement ना देखो तब तक मुझे नहीं लगता है कि आपको ऐसे इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना चाहिए। इनके रिसेंट Placement जरूर देखना, पूरी डिटेल में इनसे बात करना, टाइम लेना, तभी ज्वाइन करना। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो एनालिटिक्स लैब पर। और भी बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं इंस्टीट्यूट रिव्यू के। अगर आप बेस्ट इंस्टीट्यूट बैंगलोर, हैदराबाद, नोएडा, चेन्नई कहीं पे भी सर्च कर रहे हो तो इस चैनल पर सारे ही टाइप के वीडियो आने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो, और मिलता हूं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।